नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। और जो खबर आज आपको मैं देने वाला हूं, इस खबर को सुनकर आप और ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, बात करने वाला हूं vdo 18 के re exam को लेकर, और इसके re exam को लेकर जो बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है, आपको वही अपडेट इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ जो बिल्कुल आयोग के अंदर चल रही हो सबसे पहले आपको मिल जाए। दोस्तों vdo 2018 के re exam, इसके re exam का इंतजार 15 लाख छात्रों को बहुत ही बेसब्री के साथ है। और आप सभी के दिमाग में एक सवाल होगा कि upsssc में इस भर्ती के re exam को कराने को लेकर क्या चल रहा है और आखिरकार इसका re exam कब तक होगा, ठीक है। और करीब 7-8 महीने का समय हो चुका है सुप्रीम कोर्ट से इसका केस को फाइनल हुए, लेकिन अब तक upsssc ने इसके re exam पर कोई भी एक्शन नहीं लिया है। तो भैया आपको बता दूं, सबसे पहला पॉइंट देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इस एग्जाम के बजट को लेकर इसके एजेंसी का जो काम है वो अटका हुआ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। यानी कि जो upsssc इसके re exam कराने को लेकर एजेंसी चुनेगी उसकी कार्यवाही बजट पास होने के बाद ही होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। आपको बता दूं, इसकी एजेंसी को लेकर, एजेंसी के चयन को लेकर पिछले एक महीने से आयोग के अंदर लगातार काम जारी है और उम्मीद यह है कि मार्च के महीने में ही इसके एजेंसी का काम कंप्लीट कर लिया जाएगा, यानी कि मार्च लास्ट तक जो है इसके एजेंसी की जो कार्रवाई है वो कंप्लीट कर ली जाएगी। और upsssc खुद इस बात को चाहता है कि जैसे ही इस एग्जाम का बजट पास हो तुरंत हम इसका एग्जाम करा लें, यानी कि बजट पास होने के बाद जितनी भी प्रक्रिया होती हैं वो सारी प्रक्रियाएं बजट पास होने से पहले ही कंप्लीट कर ली जाएं, क्योंकि जब इसका बजट पास होगा और ये जो बाकी सारी फॉर्मेलिटीज़ हैं इनको पूरे करने में 2 से 2.5 महीने का समय लग जाएगा एक्स्ट्रा में, तो वो 2 से 2.5 महीने का समय एक्स्ट्रा ना लगे, उस समय को बचाने के लिए upsssc जो है इन सारे कामों को पहले ही निपटा कर रख रहा है। और आपको बता दूं, अप्रैल के महीने में इस बात की पूरी संभावना है कि इसको लेकर जो 10 करोड़ रुपए का बजट चाहिए इस एग्जाम को कराने को लेकर, वो पूरा बजट पास हो जाएगा अप्रैल के महीने में ही। अब upsssc के पास बजट पास होने के बाद केवल एक काम होगा, और वो क्या, तुरंत मीटिंग करके एग्जाम डेट जारी करना, क्योंकि बाकी सारी प्रक्रिया upsssc पहले ही पूरी करने में लगा हुआ है। और पिछले एक मंथ से upsssc के अंदर इस भर्ती के re exam के एजेंसी के चयन को लेकर काम जारी है।
ठीक है, अब आप ये बिल्कुल मानकर चल सकते हैं और बिल्कुल तैयारी को ढंग से और पूरे विश्वास के साथ आगे बढ़ा सकते हैं कि भैया आपका एग्जाम मई में अब हो जाना चाहिए। मई से अधिक लेट आपकी परीक्षा कतई भी नहीं होने वाली। कोई भी यूट्यूबर अगर आपको बरगलाता है, कहता है ये परीक्षा जुलाई में जाएगी, अगस्त में जाएगी और ये परीक्षा इस साल के लास्ट में होगी, कोई ये कहता है, तो भैया किसी की बातों में आकर अपना समय बिल्कुल बर्बाद करने की गलती ना करें। ठीक है, मई में UPsssc इस एग्जाम को कराने की पूरी तैयारी कर रहा है। और आपको बता दूं मैं, जो एजेंसी कार्रवाई है वो चल रही है और बजट पास होते ही तुरंत मीटिंग करके अप्रैल में इसकी एग्जाम डेट भी जारी कर दी जाएगी। ठीक है भैया, तो किसी के बहकावे में आकर अपने समय को वेस्ट ना करें, बिल्कुल ढंग से तैयारी को आगे बढ़ाते रहें और जो भी खबर इस भर्ती को लेकर मिलेगी तुरंत आपको दे दी जाएगी। बाकी अपडेट यही है कि जो upsssc, अ, हर संभव कार्रवाई कर सकता है इस एग्जाम को जल्दी कराने के लिए, वो सब काम upsssc में चालू हैं। ठीक है, और आपको बता दूं upsssc की प्राथमिकता में ये भर्ती है कि इसका री एग्जाम बहुत कम टाइम में करा लें। ठीक है, और उम्मीद करते हैं वन दरोगा और जे ए के बासठ पद, इनके बाद upsssc का जो एग्जाम होगा तुरंत vdo का ही लगने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया vdo reexam के लिए महत्वपूर्ण अपडेट। और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको समय से दे दी जाएगी। यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।